हेलो चिल्ड्रन, हम लोग chapter 13 Smarts_Charts कर रहे हैं। पार्ट 1 हम लोगों ने कर लिया है। पार्ट 1 में पेज नंबर 177 से लेकर पेज नंबर 181 तक हम लोगों ने कर लिया है। और यह है सेकेंड पार्ट, इसमें हम लोग स्टार्ट करेंगे पेज नंबर 182 से। Okay, question number 2, ask your friends about the number of people living in their homes, fill in the table. बच्चों, आप अपने दोस्तों से पता करेंगे कि किसकी फैमिली में कितने मेंबर्स रहते हैं। तो जब आप पूछेंगे तो पता चलेगा कि सबके यहाँ जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, किसी के हैं के यहाँ 4 मेंबर्स हैं, किसी के यहाँ 5 मेंबर्स हैं, कोई ज्वाइंट फैमिली में रहता है तो वहाँ पर नंबर ऑफ पीपल ज़्यादा होंगे। आ, किसी की फैमिलीज़ में सिर्फ 2 जन हैं, किसी की फैमिली में एक लोग हैं। तो इस तरह से हमें सर्वे करना है कि किसकी फैमिली में कितने मेंबर्स हैं। तो अगर 1 मेंबर्स हैं तो वो अलोन हो गया, किसी की फैमिली में 2 लोग हैं तो ये 2 पीपल है, किसी की फैमिली में 3 मेंबर्स हैं, किसी के फैमिली में 4 मेंबर्स हैं। इस तरह से हमें पता करके फ्रेंड से अपने पूछना है और इस टेबल को फिल करना है। तो हमने फिल किया है कि 1 मेंबर है वैसी फैमिली है 3 और 2 मेंबर्स वाली फैमिली है 8, जिसमें 3 पीपल है वो 12 फैमिलीज़ है, और जो 4 पीपल है उसमें 10 फैमिलीज़ है, और 5 पीपल वाले 8 फैमिली है, और 6 पीपल के 5 फैमिलीज़ हैं, और 7 पीपल के 3 फैमिलीज़ हैं, और 8 पीपल के 2 हैं फैमिलीज़, और 9 पीपल के 1 है। इस तरह से हमने ये टेबल को कंप्लीट कर लिया। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर करेंगे। Most families have dash people living in their homes. हमें ऐसे फैमिली का पता लगाना है जिसकी संख्या ज़्यादा है। तो वैसी फैमिली में जिसकी संख्या ज़्यादा है वहाँ पर कितने लोग रहते हैं ये पता करना है। तो हम टेबल देखेंगे तो देखिए यहाँ पर जो फैमिलीज़ की संख्या वो 12 है, ये ग्रेटेस्ट नंबर है, यानी जो 12 फैमिलीज़ है उसमें मेंबर्स हैं 3, 3 पीपल रहते हैं। 12 ऐसी फैमिलीज़ है जिसमें पीपल 3 हैं, तो यही आंसर होगा। तो यहाँ पर हम भरेंगे most families have 3 people living in their homes. The smallest number of people living in a home, जो स्मॉलेस्ट नंबर है सबसे कम जन वाला जो फैमिली है उसमें कितने लोग हैं सबसे कम, तो 1 है। The number of families having 4 people is, जो फैमिलीज़ है उनकी संख्या लिखनी है जिसमें 4 पीपल हैं, तो 4 पीपल में है 10 फैमिलीज़।
Ten families. Clear children? क्या आपके सारे दोस्त लंच में एक ही चीज़ लाते हैं, फूड आइटम्स सेम होता है? नहीं, आपके क्लासमेट्स डिफरेंट फूड आइटम्स लाते हैं। तो आपको आज पता करना है कि आपके क्लासमेट्स ने लंच में क्या लाया है। What have your classmates brought for lunch today? Find out and note down. आपको फाइंड आउट करना है, पता लगाना है और यहाँ पर फूड आइटम्स लिखने हैं और इस कॉलम में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखने हैं। ओके, तो देखिए किसी ने सैंडविच लाया है, किसी ने पूड़ी सब्जी लाया है, इडली, आलू पराठा और पास्ता। तो सैंडविच कितनों ने लाया है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं फाइव, पूड़ी सब्जी वाले हैं थ्री स्टूडेंट्स, इडली वाले हैं फोर स्टूडेंट्स, आलू पराठा वाले हैं सेवन स्टूडेंट्स एंड पास्ता वाले हैं टू स्टूडेंट्स। हमने इस तरह टेबल कंप्लीट कर दिया। अब क्वेश्चन आंसर करना है। A, food items brought for lunch by the biggest number of students. जो बिगेस्ट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, सबसे ज़्यादा संख्या किस बच्चों की है और उसने कौन सा फूड आइटम लाया है, तो वो है आलू पराठा और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है सेवन, तो यही बिगेस्ट नंबर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे आलू पराठा फूड आइटम में। Second, food items brought by the smallest number of students. ऐसा फूड आइटम बताइए जो बहुत कम बच्चों ने लाया है। तो यहाँ पर संख्या है टू जो सबसे कम है और फूड आइटम है पास्ता, तो यहाँ पर हम फिल करेंगे pasta. This board shows the number of students in each class. It also shows the number of students present and absent. ये अटेंडेंस बोर्ड है, अटेंडेंस बोर्ड है और डेट है एट टू टू थाउजेंड सेवन। इस डेट का ये अटेंडेंस बोर्ड है और इस ये क्लास का कॉलम है, number of students class wise हैं और कितने बच्चे प्रेजेंट हैं और कितने बच्चे एब्सेंट हैं, ये बोर्ड यही शो कर रहा है। ठीक है, कि जैसे क्लास वन में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं ट्वेंटी सेवन और प्रेजेंट हैं ट्वेंटी फाइव, तो एब्सेंट हुए टू। क्लास टू में है twenty, total twenty three students, twenty two present and one absent. इस तरह से क्लास फाइव तक ये डाटा दिया हुआ है। अब आपको टोटल नंबर्स करने हैं, तो ये सारे नंबर्स को हम जब ऐड करेंगे तो यह आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। और जब आप इस सारे नंबर को ऐड कीजिएगा, twenty five plus twenty two हो गया आपके forty seven, forty seven plus twenty eight, twenty one equal to sixty eight plus eighteen plus twenty three, इसको ऐड करेंगे तो आएगा वन हंड्रेड नाइन।
और स्टूडेंट्स एबसेंट इसको ऐड करेंगे तो ये आएगा ट्वेल्व। तो इस तरह से हमने ये टेबल कंप्लीट कर दिया। अब question number one, how many children in all are there in the school, यानी टोटल कितने बच्चे हैं स्कूल में। तो टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन होंगे, टोटल स्टूडेंट्स होंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। तो यहाँ पर हम फिल करेंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। फिर second question, how many children in all are absent on that day, यानी इस डेट को कितने एबसेंट थे। तो एबसेंट का कॉलम ये है, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो गए ट्वेल्व। यह चार्ट दिया हुआ है एबसेंट स्टूडेंट्स चार्ट। यह चार्ट है एबसेंट स्टूडेंट्स का। जैसे क्लास वन में टू स्टूडेंट्स थे एबसेंट, क्लास टू में वन थे, क्लास थर्ड में थ्री थे, क्लास फोर में फोर थे और क्लास फाइव में कितने थे, क्लास फाइव में टू थे। Okay, this is the chart to show the number of absent students. Each absent student is shown by this figure. Okay, इस पिक्चर से शो किया जा रहा है कि स्टूडेंट्स कितने हैं। यह एक को रिप्रेजेंट कर रहा है। In the chart show the absent students of class five. अब क्लास फाइव में कितने स्टूडेंट्स एबसेंट है यहाँ पर शो करना है। तो जो पहले वाले चार्ट हम लोग देखे थे उसमें दो स्टूडेंट्स एबसेंट थे, तो यहाँ पर दो पिक्चर आप यहाँ बना देंगे। Okay, now look at the chart and fill in the blanks. The class with the highest number of absent students is, यानी किस क्लास में सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स एबसेंट है, तो वह है क्लास फोर में है फोर स्टूडेंट्स। ओके, तो यहाँ क्लास फोर लिख देंगे। The class with the least number of absent student is, वैसी क्लास बताइए जहाँ पर सबसे कम संख्या में बच्चे एबसेंट हैं, तो वो है क्लास टू। तो यहाँ पर टू हम लिखेंगे। The class with three students absent is, तो थ्री स्टूडेंट्स किस क्लास में एबसेंट हैं, तो क्लास थर्ड में। Okay, the number of students absent in class four and class five are, class four में है फोर और क्लास फाइव में है टू। ओके, इस तरह से उस चार्ट के बेसिस से हम लोगों ने क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कर लिया। How long is your hand? Make a group of four friends. Cut stripes from waste paper. The stripes should be of the same width. Measure the length of each student's hand with the paper stripe. Cut the stripe and write the name of the student. यहाँ चार दोस्तों का ग्रुप बनाना है और एक स्ट्राइप, पेपर स्ट्राइप कट करना है जिसका विड्थ सेम हो, चौड़ाई सेम रहे, और मेज़र करना है हैंड स्टूडेंट्स का।
और जो स्ट्राइप्स काटे हैं मेज़र करने के बाद उस स्ट्राइप पर उस बच्चे का नाम लिखना है और फिर उसे पेस्ट करना है इस तरह। तो चार बच्चों का है, Rohan, Jacob, Geeta. Also measure their hands, they stick stuck their stripes as shown. यहाँ पर मेजरमेंट है, सेम विड्थ है तीनों का और इस पर लेंथ है eight centimetre, nine centimetre and ten centimetre. ये लेंथ ऑफ बैंड। नेम है रोहन, गीता, जैकोब। अब ये इसी को कहते हैं बार ग्राफ। ये बार ग्राफ है, बार के फॉर्म में है। अब इस ग्राफ को देखकर आंसर करना है। The length of Jacob's hand is more than Geeta's hand और लेस देन। तो जैकोब का है टेन सेंटीमीटर, तो ये मोर हुआ गीता से। गीता का है नाइन सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम मोर लिखेंगे। Okay, the length of Geeta's hand is dash than Rohan's hand. तो गीता का है नाइन सेंटीमीटर और रोहन का है एट सेंटीमीटर, तो गीता का भी मोर हुआ। Dash has the longest hand, किसका लॉन्गेस्ट हैंड है? तो टेन सेंटीमीटर है, ये है जैकोब का, तो यहाँ जैकोब लिखेंगे। Dash has the shortest hand, shortest hand है रोहन का, तो यहाँ पर हम रोहन लिखेंगे। In the chart below stick the stripes of all the friends in your group, keep some space between the stripes. उसी तरह के स्ट्राइप्स बनाने हैं आपको अपने फ्रेंड का और यहाँ पर उसको चिपकाना है और उस दोनों के बीच में थोड़ा सा स्पेस देना है। यहाँ पर देखिए नेम ऑफ स्टूडेंट्स है और ये है लेंथ ऑफ बैंड। तो मान लिया हमने अलग-अलग स्ट्राइप्स काटे अलग-अलग फ्रेंड्स का और उसको यहाँ पर हमने पेस्ट किया। ऐसे ये फोर सेंटीमीटर का है, ये सेवन सेंटीमीटर, ये फाइव सेंटीमीटर, ये थ्री सेंटीमीटर और ये एट सेंटीमीटर का है और ये टेन सेंटीमीटर का है। और इसको हमने यहाँ पर चिपका दिया और सबके नीचे नाम लिख दिए। ये अमर का है, ये है रामू का और ये है प्रिया का और ये रेड कलर है शुभम, रवि और ये है देव। इस तरह से आप इसको कंप्लीट कर सकते हैं। Page number one hundred eighty seven, coming children coming to school. Look at the picture. ये स्कूल है और बच्चे आ रहे हैं स्कूल। कोई साइकिल से आ रहा है, कोई बस से आ रहा है, कोई रिक्शा से आ रहा है, कोई कार से आ रहा है, कोई वॉकिंग करते हुए आ रहा है।
Look at the picture and fill the table. Way of coming, school आने का क्या साधन है, किस तरह से आ रहे हैं? कुछ ट्रैक्टर से आ रहे हैं। तो आ, हम इस पिक्चर को देखेंगे और वे ऑफ कमिंग लिखेंगे ये टेबल में और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखेंगे। तो एक ट्रैक्टर का दिया है, ट्रैक्टर में थ्री बच्चे हैं, वन टू थ्री, ओके। और चलिए तो हम यहाँ पर लिखेंगे बस। बस में कितने हैं, फिर बाईसाइकिल से आ रहे हैं, फिर रिक्शा से आ रहे हैं और ऑन फुट, ऑन फुट भी आ रहे हैं, पैर से, पैदल वॉकिंग करते हुए। तो बस में है मान लीजिए सिक्स बच्चे हैं, बाईसाइकिल से फाइव है, यहाँ पर two, two four and five, rickshaw में है टू और पैदल है चार बच्चे। इस तरह से यह टेबल फिल हो गया इस पिक्चर को देखकर। ओके, टेबल के according three students are coming by a tractor. We write three in the table and we also draw three faces on top of tractor. यहाँ पर वे ऑफ कमिंग है और यहाँ पर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। वे ऑफ कमिंग में बस, ट्रैक्टर, बाईसाइकिल, रिक्शा और ऑन फुट है। तो ट्रैक्टर में तीन बच्चे आ रहे हैं तो यहाँ पर थ्री फेस ड्रॉ किया। बस में कितने बच्चे थे? सिक्स, तो यहाँ पर सिक्स फेसेस हम ड्रॉ करेंगे। ओके, बाईसाइकिल से थे आ, फोर, तो यहाँ पर हम फोर ड्रॉ करेंगे, फोर। रिक्शा से थे टू और ऑन फुट थे, बाईसाइकिल से फाइव थे और फुट से फोर थे। इस तरह से ये आ, जो चार्ट है वो कंप्लीट हो गया और इस चार्ट को देखकर हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। Okay, the most students coming to school by, सबसे ज़्यादा बच्चे छः आ रहे हैं, वो किससे आ रहे हैं? बस से। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए जो सिक्स है, one two three four five six, bus से आ रहे हैं सबसे ज़्यादा, और जो बाईसाइकिल वाले वो फाइव हैं, वो फुट वाले से ज़्यादा हैं, ये जो ऑन फुट है वो कम बचे हैं, सबसे कम है रिक्शा पर। ठीक है, तो ऐसे ही हम यहाँ फिल करेंगे। The most students come to school by bus. Okay, the number of students walking to school is more or less than the students coming on bicycle. Bicycle पर जो आ रहे हैं वो कम बच्चे हैं और जो, जो वॉकिंग कर रहे हैं वो कम है, जो बाईसाइकिल पे आ रहे हैं वो ज़्यादा हैं, फाइव हैं, तो लेस लिखेंगे। ठीक है, the least students come to school by on foot. तो इस तरह से ये जो चार्ट है वो स्मार्ट चार्ट हो गया, क्योंकि इस चार्ट को देखकर ही हम लोग सारा चीज़ बहुत कुछ वो इन्फॉर्मेशन दे देता है। तो इस तरह से आप भी स्मार्ट चार्ट बना सकते हो। Okay, practice time, make your own smart charts about things around you. For example, which bird has the most colours. आपने बर्ड्स देखा है, डिफरेंट टाइप्स के बर्ड्स हमने देखा है, तो कौन सा बर्ड है जिसमें सबसे ज़्यादा कलर्स होते हैं? दूसरा क्वेश्चन है, which is the animal Which is liked most as a pet? कौन ऐसा एनिमल है जिसको पेट एनिमल के रूप में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है? तो ऐसी, ऐसी चिड़िया जिसमें सबसे ज़्यादा कलर हो वो होता है पीकॉक। देखिए ये आंसर है। A peacock has more colours on its body than a parrot, thus the peacock has the most colour. इसका आंसर हुआ। और सेकंड का है सबसे ज़्यादा कैट लाइक किया जाता है एज अ पेट। ओके, कोई कोई डॉग भी लाइक करते हैं। चलिए, a vegetable you do not like, ऐसी सब्जी जिसे आप पसंद नहीं करते हैं। Which vegetable is most disliked? Ask your friends and complete the table. कौन सा वेजिटेबल जो बिल्कुल पसंद नहीं है? कुछ अपने फ्रेंड से इसका, इस बात को पूछिए और इस टेबल को कंप्लीट करिए। कौन से ऐसे वेजिटेबल है जिसको डिसलाइक किया जाता है, नापसंद किया जाता है। ओके, तो इसमें एक हो सकता है पंपकिन, फिर ब्रिंजल और spinach, cauliflower, cabbage and beans, ये सारे वेजिटेबल्स हो सकते हैं। और उसके बाद नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो गए, पंपकिन में सेवन, ब्रिंजल फाइव स्टूडेंट्स को पसंद नहीं है, स्पिनेच सिक्स को, कॉलीफ्लावर टू को, कैबेज थ्री को और बीन्स फोर को। तो इस तरह से ये टेबल कंप्लीट हो गया कि सबसे ज़्यादा पंपकिन डिसलाइक करते हैं बच्चे, उसके बाद है स्पिनेच, उसके बाद ब्रिंजल, उसके बाद बीन्स, फिर कैबेज और लास्ट में कॉलीफ्लावर। ओके, अब इससे जो ये रिलेटेड है टेबल उसको हम फिल करेंगे। Use this table to draw faces in the chart below. Draw face for each child on the top of the vegetable dislike. यहाँ पर हम वेजिटेबल्स नेम लिखेंगे जो नापसंद है बच्चों को, और यहाँ नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिखेंगे। तो मोस्ट डिसलाइक वेजिटेबल इज क्या है? पंपकिन। पंपकिन में कितने हैं? फोर, फाइव, सिक्स। उसके बाद सेकंड में ब्रिंजल है, इसमें कितने हैं? One, two, three, four, five. फिर स्पिनेच में है one, two, three, four, five, six, ठीक। और कॉलीफ्लावर में है one, two, three, two. Okay, तो सबसे यहाँ पर the most dislike vegetable is, यहाँ पर हम लिखेंगे पंपकिन। मोस्ट डिसलाइक वेजिटेबल में हम लिखेंगे पंपकिन, यहाँ पर लिखेंगे पंपकिन, ठीक है। और the vegetable dislike very few students, बहुत कम बच्चे, तो वो आपका आ जाएगा कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर फूल गोभी। ये हमने चार्ट को देखकर फिल कर लिया। ओके, इस तरह से ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया।